Hello everyone, welcome to Target IES. My name is Mahendra Kumar Niranjan and I have secure All India rank 80 in GATE 2016. हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Analog circuit पढ़ रहे हैं। Analog circuit का जो लास्ट लेक्चर था, लेक्चर यानी इंट्रोडक्शन लेक्चर था, जिसमें हमने सिलेबस डिस्कस किया था कि सिलेबस क्या है GATE एंड IES का, दोनों में डिफरेंस क्या है, कौन कौन से टॉपिक्स जो हैं जो सिलेबस IES में है, कौन कौन से टॉपिक्स जो IES GATE में नहीं है, वो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर लिए। कितने मार्क्स का ये GATE में आता है, कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, वो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हम क्या देख लेते हैं कि Analog circuit है। हमने क्या पढ़ा था पहले लेक्चर में, जो इंट्रोडक्शन लेक्चर था, कि Analog circuit क्या होता है। पहले तो Analog circuit क्या करना, काम क्या है उसका। यहाँ आउटपुट है कुछ भी और यहाँ क्या है, इनपुट है। तो Analog circuit का काम है कि कोई analog सिग्नल है इनपुट में, उसको आउटपुट तक ट्रांसमिट करना। आउटपुट तक ट्रांसमिट करने के लिए क्या हमें क्या जरूरत पड़ेगी, एक analog electronic circuit की, एंड सर्किट है तो उसके लिए पावर सप्लाई की जरूरत पड़ेगी। तो इन दोनों चीज़ों को बेसिक देख लेते हैं कि बेसिक क्या है, then हम आगे अपना कंटिन्यू करेंगे। सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट हमारा, उसके टॉपिक्स हम कंटिन्यू करेंगे। Analog electronic circuit क्या है, तो सबसे पहले क्या देख लेते हैं, analog electronic circuit क्या है, इसका डेफिनेशन क्या है। ये circuit which can process analog signal. आप लोग नोट्स के टेंशन मत लेना, नोट्स आप लोगों को अच्छे से अच्छे मिल जाएंगे। हम लोगों ने ऑलरेडी नोट्स बना के रखे हैं। हमारे जो नोट्स हैं वो प्लस उसमें जो सब्जेक्ट टॉपिक वगैरह ऐड हुए हैं उनको मॉडिफाई करके आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आप लोग नोट्स बना रहे हैं ऑनलाइन तो बेटर है, नहीं बना रहे हैं तो आप लोगों को soft copy and hard copy दोनों प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब क्या है, कोई analog सिग्नल है, आउटपुट है, कोई प्रोसेस सिग्नल चाहिए जिसमें, जैसे कोई मेरा वॉइस सिग्नल है, वॉइस सिग्नल है मतलब कोई वॉइस सिग्नल है इस टाइप का, उसमें कुछ नॉइज़ वगैरह है, उसको ट्रांसमिट करना है कहाँ, आउटपुट तक। तो आउटपुट, आउटपुट तक ट्रांसमिट करने के लिए मुझे एक सर्किट की जरूरत पड़ेगी जिसके थ्रू मैं ट्रांसफर करूँगा और जिस पर एसोसिएट करके या मॉड्यूलेट करके ट्रांसफर करूँगा, तो वो क्या हो जाएगा, Analog circuit हो जाएगा। और उसमें कुछ सर्किट जो मेरा सिग्नल है उसका शेप वगैरह चेंज करना है, कुछ भी चेंज करना है, उसका डिज़ाइन चेंज करना है, उसका डिज़ाइन चेंज करके ट्रांसफ़र करना है, तो वो ट्रांसफ़र करने के लिए जिसकी ज़रूरत पड़ेगी वो क्या होगा, Analog circuit होगा। तो इधर क्या मिल जाएगा मुझे, प्रोसेस्ड analog सिग्नल मिल जाएगा। कोई सिग्नल इनपुट पे था उसको आउटपुट पे भेज दिया, किसके थ्रू, एक सर्किट के थ्रू। यानी कि क्या हो गया कि since majority of the real time signal are analog signal, real time में जो हमारे मेजोरिटी सिग्नल है वो क्या है, Analog सिग्नल है, analog in nature, so they can be directly process using analog circuit, where and digital digital processing require analog to digital converter and digital to analog converter. इसका मतलब क्या हुआ, नॉर्मल जो हमारे सिग्नल कौन कौन से होते हैं, Analog सिग्नल होता है। Analog सिग्नल को आउटपुट तक भेजने के लिए हम Analog circuit का यूज करते हैं। अगर उसी सिग्नल को डिजिटली भेजना है, यानी कि डिजिटल कन्वर्टर के थ्रू भेजना है, analog की जगह हम डिजिटल करना चाह रहे हैं, तो क्या करना पड़ेगा मुझे, पहले मेरा analog सिग्नल है उसको किस में करना पड़ेगा, डिजिटल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो digital to analog to digital converter लगाना पड़ेगा, then circuit लगाना पड़ेगा, then क्या करना पड़ेगा उसको डिजिटल टू analog कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आउटपुट मिलेगा मुझे। तो इससे क्या होगा, analog सिग्नल को अगर आउटपुट में भी analog चाहिए तो उस सर्किट की कॉस्ट बढ़ जाएगी। क्यों हो जाएगी कॉस्ट? क्योंकि दो मेरे पास क्या हो जाएंगे, A to D converter and D to A converter extra लगाने पड़ेंगे। ए टू डी कन्वर्टर मत means analog to digital converter and D to A means digital to analog converter. इन दोनों का यूज क्यों किया? क्योंकि मेरा इनपुट सिग्नल भी क्या है, analog है, एंड आउटपुट रिक्वायर्ड भी मुझे क्या है, analog ही चाहिए। तो उस केस में क्या रहेगा, दो कन्वर्ट लगाने पड़ेंगे, कन्वर्टर लगाने पड़ेंगे, तब मुझे वो आउटपुट मिलेगा अगर हम डिजिटल सर्किट के थ्रू भेजेंगे। इसलिए क्या करते हैं, analog circuit का यूज करते हैं जब मेरा आउटपुट भी analog मुझे रिक्वायर्ड है एंड इनपुट भी क्या है, analog सिग्नल है। तो उस केस में क्या होगा, उसकी कॉस्ट जो होगी सिस्टम की डिजाइन करने की वो कम हो जाएगी, तो उसका एक बेनिफिट हो जाएगा। अब इस सिग्नल को ट्रांसफर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पावर सप्लाई की जरूरत पड़ेगी। तो पावर सप्लाई का देख लेते हैं कि पावर सप्लाई का डेफिनेशन क्या होती है एंड उसका इंटरनल डायग्राम कैसा होता है पावर सप्लाई का, क्या क्या रिक्वायर्ड रहता है पावर सप्लाई के लिए, वो देख लेते हैं। अब क्या है पावर सप्लाई की definition, it is an electronic system which converts AC power to DC power. अब डीसी पावर की जरूरत क्यों पड़ी हमको, हम एसी पावर से भी काम चला सकते थे, बिल्कुल चला सकते थे, लेकिन क्या है हमारा AC to DC conversion is required because majority of the electronic applications operate with DC power. जो हमारे बहुत सारे जो आजकल के डिवाइसेस आ रहे हैं उनमें क्या है, वो डायरेक्ट डीसी पावर से चलते हैं, एसी पावर से नहीं चलते हैं। क्योंकि एसी पावर में क्या होता है, फ्लक्चुएशन होता है, फ्लक्चुएशन की वजह से उनकी रेंज जो होती है रेंज की क्रॉस कर जाती है, इसलिए वो आईसी है, डिवाइस है, खराब होने के चांसेस रहते हैं, इसलिए वो क्या डीसी पे चलती है। तो डीसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा पावर को, उसके लिए क्या रहेगा, पहले रेक्टिफायर रहेंगे। रेक्टिफायर का काम होता क्या है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करना, कौन से डीसी में, पल्सेटिंग डीसी में। उसके बाद क्या करेगा, फिल्टर क्या करेगा, जो अबनॉर्मल नॉइस है, पीक्स है उसकी वो हटा देगा, तो क्या फ्लक्चुएटिंग डीसी में कन्वर्ट कर देगा। Then regulator क्या करेगा, उसको स्टेबल डीसी में कन्वर्ट कर देगा। तो क्या हो गया, ये इधर जो मुझे ये वाला आउटपुट मिलेगा वो वाला आउटपुट कहाँ हम डिवाइसेस में यूज करेंगे, Analog circuit की जो डिवाइस बनाएंगे, कुछ भी कोई भी सर्किट बनाना है आपको जो कि डीसी से ऑपरेट हो रहा है, तो उनमें ये वाला आउटपुट यूज करेंगे। डायरेक्ट रेक्टिफायर का आउटपुट नहीं देंगे, क्योंकि रेक्टिफायर के आउटपुट में आउटपुट में भी क्या आती है, पीक्स वगैरह आती हैं, तो उन पीक्स को कम करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, फिल्टर का यूज करेंगे, और फिल्टर करने के बाद रेगुलेटर करेंगे, रेगुलेट करेंगे, रेगुलेट करने के बाद उस आउटपुट को यूज कर लेंगे। तो अभी हमने क्या देख लिया कि Analog circuit क्या होता है, देन पावर सप्लाई क्या होती है, देन रेक्टिफायर। अब अब इसका पावर सप्लाई का सबसे पहला टॉपिक कौन सा है, रेक्टिफायर है। तो रेक्टिफायर क्या होता है और रेक्टिफायर का काम क्या है और कैसे वो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, वो हम लोग डिटेल में देख लेते हैं। तो रेक्टिफायर की पहले डेफिनेशन देख लेते हैं, क्या है rectifier. A circuit which can convert pure AC signal into pulsating DC signal, और और a circuit which convert in bidirectional signal into unidirectional signal. Bidirectional मतलब पॉजिटिव भी जा रहा है एंड नेगेटिव भी जा रहा है, ये क्या हो गया, बाई डायरेक्शनल हो गया ना, पॉजिटिव नेगेटिव, एंड इधर क्या हो गया, एक ही डायरेक्शन वाला आ गया, यानी पॉजिटिव पॉजिटिव में आ गया, नेगेटिव में नहीं आ रहा है। तो ये कौन सा है, ये full wave, full wave rectifier है। फुल वेव मतलब जो भी मेरा वेव है वो पूरा मिल रहा है आउटपुट में, बट ये क्या हो गया, चेंज हो गया इसका डायरेक्शन, डायरेक्शन चेंज हो गया, मतलब पॉजिटिव साइड ही आ रहा है। तो वो हम देख लेंगे अभी कौन कौन से सर्किट हैं, कौन सा मेरा हाफ वेव होगा, कौन सा फुल वेव होगा, कैसे एसी को डीसी में कन्वर्ट कर रहा है, क्या क्या सर्किट के अंदर रहेगा, वो हम पूरा डिटेल में देख लेंगे। रेक्टिफायर का काम क्या है, प्योर एसी सिग्नल को पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट करना। देन पल्सेटिंग डीसी को क्या करेगा, फिल्टर, उसको फ्लक्चुएटिंग डीसी में कन्वर्ट करेगा। देन रेगुलेटर क्या करेगा, उसको स्टेबल डीसी में कन्वर्ट कर देगा। वो हमारे किसमें हमको डिवाइसेस में यूज करना है, वो वाला जो रेगुलेटर का आउटपुट निकलेगा वो किसमें, डिवाइसेस में यूज कर सकते हैं। ये इनका आउटपुट नहीं कर सकते हैं क्योंकि इससे हमारे जो डिवाइसेस हैं उनके ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। अभी हमने क्या पढ़ लिया कि कोई भी प्योर एसी सिग्नल है इस टाइप का, उसको रेक्टिफायर किस टाइप से कन्वर्ट कर रहा है, पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट कर रहा है। ये जस्ट एक एग्जाम्पल लिया है। ये रेक्टिफायर का क्या है, आउटपुट है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये एसी सिग्नल है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। अब क्या हो रहा है कि रेक्टिफायर का जो आउटपुट आ रहा है उसके वोल्टेज के हिसाब से, वोल्टेज की रेंज के हिसाब से उसको क्लासिफाइड किया गया है। कितने पार्ट में किया गया है ये, ये low voltage and high voltage. अब ये दोनों दो पार्ट में डिवाइड किया गया है क्या, रेक्टिफायर को। रेक्टिफायर दो टाइप का हो गया, एक लो वोल्टेज रेक्टिफायर हो गया, यानी कि लो वोल्टेज कन्वर्ट करके देगा वो पल्सेटिंग डीसी, एंड ये क्या करके देगा, high voltage pulsating DC convert करके देगा। तो लो वोल्टेज को डिजाइन करने के लिए हम किसका, डायोड्स का यूज करते हैं, एंड हाई वोल्टेज को डिजाइन करने के लिए हम इसको एससीआर यानी कि सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, इसको किससे डिजाइन करना है, फॉर्म यूजिंग, यूजिंग किससे, एससीआर। एससीआर का फुल फॉर्म क्या है, सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर। और ये लो वोल्टेज वाले किससे डिजाइन करना है, diode से डिजाइन करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, पर हम लोगों के सिलेबस में क्या है, diode वाले जो रेक्टिफायर हैं उसको पढ़ेंगे पहले, देन एससीआर पढ़ेंगे सिलिकॉन कंट्रोल वाले। तो सबसे पहले क्या है, जो diode से डिजाइन किए गए हैं उनको कितने पार्ट, पार्ट में डिवाइड किया गया है, दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से दो हैं, एक तो है हाफ वेव एंड सेकंड है full wave. Full wave rectifier and half wave rectifier. ये किसके पार्ट है दोनों, full wave and half wave, low voltage है। लो वोल्टेज मीन्स उनको diode से डिजाइन करना है। और क्या क्या हो गया, फुल वेव हो गया, हाफ फुल वेव हो गया एंड हाफ वेव हो गया। अब फुल वेव के भी अंदर भी दो दो पार्ट में डिवाइड किया है फुल वेव को। एक तो क्या है, centre tapped, Centre tapped rectifier, centre tap full wave rectifier, and दूसरा कौन सा है, ब्रिज, ब्रिज रेक्टिफायर। ये दो टाइप के हो गए फुल वेव के अंदर। यानी कि हमारे जो सिलेबस में है मेन वो लो वोल्टेज वाला हमको पढ़ना है। लो वोल्टेज वाला पढ़ना है, उसको किससे डिजाइन करना है, diode से डिजाइन करना है। diode से डिजाइन करना है तो उनको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक Half Wave Rectifier, एक full wave rectifier. Full wave rectifier को दो पार्ट में तोड़ा गया है, दो टाइप का होता है, कौन कौन सा, एक तो सेंटर टेप्ड हो गया एंड ब्रिज रेक्टिफायर हो गया। इन सबको हम डिटेल में पढ़ेंगे, आप बिल्कुल टेंशन नहीं लेना अगर अभी आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है ये सब, क्योंकि हम इंजीनियरिंग में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आप अगर इंजीनियरिंग पढ़े होंगे तो थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ सेमेस्टर में आपने पढ़ा होगा ये रेक्टिफायर्स वगैरह को, जो इंस्ट्रूमेंटेशन इलेक्ट्रिकल के उन्होंने पावर सिस्टम में पढ़ा होगा। क्या है इसमें, लो वोल्टेज एंड diode से, तो diode के से डिजाइन किया है, diode से डिजाइन किया है तो कितने, half wave rectifier, full wave rectifier. Full wave को कितना, दो पार्ट, दो टाइप के होते हैं full wave, centre tapped and bridge tap. अब हम पढ़ लेते हैं सबसे पहले कौन सा, हमारा Half Wave Rectifier. यहाँ से स्टार्ट करते हैं Half Wave Rectifier से, देन पढ़ेंगे फुल वेव। फुल वेव में दो टाइप का, ये दोनों हो जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, diode डिजाइन हो जाएगा। diode से half wave rectifier and full wave rectifier design हो जाएंगे तो हमारा लो वोल्टेज वाला जो टॉपिक है वो खत्म हो जाएगा। अब सबसे पहले कौन सा देख रहे हैं हम, Half Wave Rectifier. पहले तो रेक्टिफायर डिजाइन करने के लिए क्या diode का यूज़ करना है, सेकंड क्या है उसमें स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज़ करना है, is use in all low voltage rectifier. अब स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का क्यों यूज़ करते हैं, स्टेप डाउन का क्या है, अगर कुछ इनपुट में 230 वोल्ट आ रहा है तो स्टेप डाउन मीन्स आउटपुट में उससे कम वोल्टेज देगा। स्टेप डाउन का मतलब यही है कि उसको क्या करेगा, वो मिनिमाइज कर देगा उसके वोल्टेज को, तो लो वोल्टेज वाले मिलेंगे और लो वोल्टेज वाले हमारे सभी में क्या करना है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज करना है। जहाँ हाई वोल्टेज होगा उसमें क्या करेंगे कि जो इनपुट सिग्नल है उसको क्या करना पड़ेगा, एम्पलीफाई करना पड़ेगा। हाई वोल्टेज चाहिए आउटपुट में, हाई वोल्टेज चाहिए तो क्या होगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा। तो जितने भी हम लो वोल्टेज वाले डिजाइन करेंगे, लो वोल्टेज में कौन कौन से हैं, एक तो हमारा Half Wave Rectifier है एंड सेकंड कौन सा है, फुल वेव रेक्टिफायर है। फुल वेव के अंदर कौन कौन से हैं, सेंटर टेप्ड है एंड ब्रिज है। इन ये सब में हम क्या करेंगे, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज करना है हमको। यही है इसका definition, step down transformer is use in all low voltage rectifier. क्या करता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर और क्या होता है लो वोल्टेज, मतलब क्या आप समझ रहे हो उससे। It converts pure AC signal having higher RMS value into pure DC signal, pure DC voltage having smaller RMS value. ये समझ गए आप लोग, यानी कि कोई एक सिग्नल है इनपुट में, उसका आरएमएस वैल्यू बहुत ज़्यादा है, उसको कन्वर्ट कर देता है किसमें, लो लो आरएमएस वैल्यू में, किस और किसमें, डीसी वोल्टेज में। ये समझ गए आप लोग। अब डीसी वोल्टेज में कन्वर्ट कैसे करेगा, करेगा तो ये एसी में, लेकिन उसके बाद हम डीसी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, एक diode लगाएंगे और diode के थ्रू उसको डीसी में कन्वर्ट कर देंगे। तो वो देख लेते हैं अभी कैसे करेगा ये। ये समझ गए आप लोग, ये एसी में ही कन्वर्ट करेगा। ट्रांसफार्मर का काम तो क्या आता है, step up and step down करना, लेकिन हम diode के थ्रू उसको क्या करेंगे, उस ट्रांसफार्मर को रेक्टिफायर बना देंगे। तो उसका डायग्राम देख लेंगे कैसा बनता है।
अब ये देखो ध्यान से देखना एकदम, अगर आप ये पहला वाला समझ गए तो आपको बाकी सारे तो एकदम इजीली समझ में आ जाएंगे। क्या हो रहा है, पहले तो ये क्या है, ट्रांसफार्मर है एक, ये क्या है, ट्रांसफार्मर है, इतना देखना आप, इतना, ये क्या है, ट्रांसफार्मर है इतना। अब ट्रांसफार्मर में इधर क्या है, इनपुट सप्लाई है, ये क्या है, pure AC supply. AC supply देने क्या है, AC supply input V I equal to V M sine omega naught T, जिसमें वी एम क्या है, इसका पीक है, यानी कि ये क्या हो गया आएगा वोल्टेज वी एम, इधर नेगेटिव साइड क्या हो जाएगा, माइनस वी एम। तो ये क्या हो गया, इसका वी एम हो गया, पीक हो गया। तो आर एम एस वैल्यू क्या होगी इसकी, वी आई इनपुट का आर एम एस वैल्यू क्या होगा, V M by root two. ये हम साइनसॉइडल वेव के लिए ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, नेटवर्क को जो पढ़ रहे थे। तो क्या हो गया, V M by root two. किसी भी साइनसॉइडल वेव का आर एम एस वैल्यू क्या होगा, उसका magnitude divided by root two. तो ये क्या हो गया, V M by root two, इसका आर एम एस वैल्यू आ गया। अब ये देखो इनपुट सप्लाई पे क्या हो रहा है, ये वाला सिग्नल अप्लाई किया है तो ये क्या करेगा, स्टेप डाउन करेगा, आएगा तो क्या आएगा, ट्रांसफार्मर का आउटपुट क्या रहेगा, एसी ही रहेगा। लेकिन ये सर्किट यहाँ पर diode लगा है, इसकी वजह से इसका आउटपुट हमको कहाँ निकालना है, आउटपुट यहाँ पर निकालना है। तो वी नॉट का आउटपुट हमको ड्रॉ करना है। अब ये वी नॉट का, वी नॉट का ये रिस्पॉन्स क्या आएगा वो हम ड्रॉ कर लेंगे। तो अब ये देखो इस डायग्राम से, जब पॉजिटिव साइकिल आई, diode हम कभी क्या समझ रहे हैं, सपोज diode क्या है हमारा, आइडियल है। आइडियल है मीन्स उसका जीरो वोल्ट है क्या, फॉरवर्ड वाइज। फॉरवर्ड वाइज होने के लिए उसको कितना चाहिए, जीरो वोल्ट चाहिए। Diode फॉरवर्ड वाइज कब होगा, जब ये वाला वोल्टेज है P और ये N है, तो V of P greater than होगा कब, V of N, यानी ये वाला वोल्टेज है ये पॉजिटिव होना चाहिए और ये नेगेटिव होना चाहिए। पॉजिटिव नेगेटिव का मतलब है कि इधर का वोल्टेज क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए कंपेयर टू इधर, तभी तो ये diode क्या रहेगा, फॉरवर्ड वाइज रहेगा, अदरवाइज क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, और रिवर्स वाइज में क्या होता है, ओपन सर्किट होता है। तो अभी क्या आइडियल कंडीशन मान के चल रहे हैं, आइडियल कंडीशन में diode का इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो एंड जो फॉरवर्ड वाइज वोल्टेज है वो भी क्या है, जीरो है। तो इस केस में जो आउटपुट का रिस्पॉन्स आएगा वो किस टाइप का आएगा वो आपको समझा देते हैं अभी। अब देखो ये कितना, जीरो से पाई, पाई से टू पाई, पाई, टू पाई से थ्री पाई, फोर पाई। अब इनपुट में जब पहले क्या साइकिल आई, पॉजिटिव साइकिल आई, यानी कि वी आई की वैल्यू क्या रहेगी, वी आई की वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, किसके लिए, जीरो टू पाई पीरियड के लिए। तो ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी तो यहाँ पर वी आई क्या मिलेगा, ये वाला वोल्टेज क्या मिलेगा, पॉजिटिव मिलेगा। क्यों मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज क्या है, पॉजिटिव, तो यहाँ पर भी क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, यहाँ पर पॉजिटिव आएगा तो ये diode क्या हो जाएगा, ये वाला वोल्टेज पॉजिटिव, तो ये क्या diode क्या हो जाएगा, diode क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा। फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा मतलब क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो सर्किट क्या बन जाएगा हमारा, ये diode है, शॉर्ट सर्किट हो गया, इधर रेजिस्टेंस आर हो गया, प्लस माइनस वी नॉट, इसके अक्रॉस वोल्टेज निकालना है हमको, क्या आएगा, और इधर पे क्या दिया है, वी आई अप्लाई किया हुआ है। तो इसके हिसाब से इसमें के वी एल लगाएंगे तो क्या आ जाएगा, V naught equal to V I आ जाएगा। ये समझ गए आप लोग। ये कब आया, पहला केस लिया हमने, कब, जीरो से लेके पाई तक। जीरो से पाई में क्या होगा, ये पॉजिटिव आ रहा है, पूरा पॉजिटिव आ रहा है तो क्या हो जाएगा, इधर भी पॉजिटिव आएगा, ये वाला वैल्यू, ये वाला वैल्यू पॉजिटिव आएगा, तो diode क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा। अब सेकंड केस लेते हैं। सेकंड केस क्या है, जीरो से अभी पाई से टू पाई, जीरो से पाई तो देख लिया हमने, इतने में देख लिया क्या रहेगा, diode फॉरवर्ड वाइज रहेगा। अब ये देखो इधर क्या हो रहा है, इसकी वैल्यू नेगेटिव हो रही है, नेगेटिव हो रही है, that means ये वाली वैल्यू क्या आएगी, वी आई की वैल्यू क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। वी आई की वैल्यू नेगेटिव रहेगी तो जो diode है, diode है ये वाला, इधर का वैल्यू नेगेटिव है और इधर जीरो है, तो क्या हो जाएगा, पूरा क्या हो जाएगा, ये रिवर्स वाइज हो जाएगा। क्यों हो जाएगा रिवर्स वाइज, क्योंकि हमने क्या देखा है कि वी पी की वैल्यू अगर इधर पी टर्मिनल है, इधर एन टर्मिनल है, ग्रेटर देन होना चाहिए किससे, एन से। यहाँ वी एन की वैल्यू जीरो है एंड वी पी की वैल्यू क्या है, नेगेटिव है। नेगेटिव है तो क्या हो जाएगा, वी पी लेस देन हो जाएगा किससे, वी एन से, और क्या हो जाएगा, ये रिवर्स वाइज हो जाएगा। रिवर्स वाइज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा। रिवर्स वाइज है तो क्या, ओपन सर्किट है तो सर्किट क्या बन जाएगा फिर, आउटपुट सर्किट जो बनेगा, ये diode हो गया जो ओपन सर्किट रहेगा, इधर क्या हो गया, वी आई हो गया, इसका पोलैरिटी क्या रहेगी, माइनस प्लस ये रहेगा, एंड इधर क्या है वोल्टेज, ये आर है, प्लस माइनस वी नॉट। तो इधर जो वोल्ट वी नॉट की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, जीरो वोल्ट आएगी। क्यों आएगी जीरो वोल्ट, क्योंकि इसमें कोई करंट ही फ्लो नहीं होगा। आई की वैल्यू क्या होगी, जीरो। आई की वैल्यू जीरो क्यों होगी, क्योंकि ये क्या है, ओपन सर्किट है। ओपन सर्किट है तो करंट जीरो, तो आउटपुट का जो वोल्टेज होगा रेजिस्टर के अक्रॉस वो कितना होगा, जीरो होगा। जीरो क्यों होगा, क्योंकि ये diode क्या होगा, रिवर्स वाइज हो जाएगा। अब ये देखो, एक इसके लिए देख लिया हमने, जब जीरो पाई से टू पाई है। अब, अब क्या आएगा, थर्ड केस आएगा, जब वैल्यू टू पाई से थ्री पाई हो जाएगी। टू पाई से थ्री पाई हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू फिर से पॉजिटिव हो जाएगी। तो जो पहले वाले केस में था, यानी कि जो, जो पहले वाले केस में हो रहा था पाई जीरो से लेकर पाई तक, उसी में क्या हो जाएगा, सेम वैल्यू आएगी, यानी कि ये वैल्यू फिर से पॉजिटिव आ जाएगी, ये नेगेटिव रहेगा, तो ये वाला क्या हो जाएगा टर्मिनल, ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये जीरो रहेगा, तो diode क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा। Diode फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा तो सर्किट क्या बन जाएगा, यही सर्किट बन जाएगा, यही सर्किट बन जाएगा। तो आउटपुट की जो वैल्यू है we not की, के वी एल लगाएंगे क्योंकि करंट आई फ्लो होगा, तो we not की जो वैल्यू है वो वी आई के बराबर हो जाएगी। तो ये आप लोग समझ गए कैसे आया ये, कैसे काम कर रहा है, Half Wave Rectifier कैसे कर रहा है। यानी नेगेटिव साइकिल को उसने क्या कर दिया, उस टाइम आउटपुट क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। जब जब नेगेटिव साइकिल आएगी आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा। क्यों आएगा जीरो, क्योंकि diode क्या हो जाएगा, रिवर्स वाइज हो जाएगा, और diode रिवर्स वाइज हो गया तो क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा। तो उसके हिसाब से जो इनपुट साइकिल है उसके करस्पॉन्डिंग जो आउटपुट का रिस्पॉन्स आएगा वो कैसा आएगा, वो ड्रॉ कर लेते हैं।
अब ये देखो, ये हमने क्या है, इनपुट था हमारा वी आई इक्वल टू क्या था, V M sine omega naught T, ये था हमारा वी आई का वैल्यू, इनपुट वोल्टेज जो हमने हमारा क्या था, प्योर एसी था। इसको क्या किया था हमने, ट्रांसफार्मर से क्या किया था, स्टेप डाउन से उसका जो आरएमएस वैल्यू वोल्टेज का है वो कम कर लिया था। तो आरएमएस वैल्यू क्या होगा, पीक वोल्टेज कितना हो गया इधर, पीक हो गया V M and RMS value क्या हो गया, V M by root two. ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब हमारा जब क्या था, पॉजिटिव साइकिल था, तो पॉजिटिव साइकिल था तब क्या आ रहा था वैल्यू, तब वी नॉट का वैल्यू क्या आ रहा था, V naught equal to V I हो रहा था। तो ये पहले ड्रॉ कर लेते हैं साइकिल इसकी, ये हो गया, ये three five two four five हो गया। जब क्या हो रहा था, आउटपुट ड्रॉ कर लेते हैं अभी। देखो जब क्या हो रहा था, पॉजिटिव साइकिल आ रही थी तो क्या आ रहा था आउटपुट, ये आ रहा था। जब नेगेटिव साइकिल आ रही थी तो क्या आ रहा था आउटपुट, जीरो हो रहा था, तो ये जीरो रहेगा इस टाइप से। जब पॉजिटिव साइकिल आ रही थी फिर से, तो फिर से आउटपुट ये आ रहा था। जैसे ही नेगेटिव साइकिल आ रही थी तो क्या आ रहा था आउटपुट, ये आ रहा था। यानी कि क्या हुआ, जो नेगेटिव वाली टर्म है वो क्या हो गई इसमें, रिमूव हो गई। ये कौन सा है, रिमूव हो गई इसमें। ये जो आउटपुट आ रहा है ये किसका ग्राफ है, वी नॉट का, एंड इधर क्या है, टाइम है, और इसका कुछ एम्पलीट्यूड रहेगा, वो क्या रहेगा, V M by root two रहेगा। समझ गए आप लोग। अब इसमें क्या हो रहा है कि जो नेगेटिव वाली टर्म है वो क्या हो रही है, रिमूव हो रही है, यानी कि केवल पॉजिटिव वाली टर्म आ रही है, और पॉजिटिव वाली टर्म आ रही है यानी कि पॉजिटिव आ गया ऊपर और नेगेटिव वाली टर्म क्या हो गई, रिमूव हो गई। तो इसको Half Wave Rectifier क्यों करते हैं, क्योंकि आधी जो वेव है वो क्या हो गई, रिमूव हो गई, आधी वेव रिमूव हो गई, इसलिए इसको क्या कहते हैं, Half Wave Rectifier कहते हैं। शॉर्ट फॉर्म में H R H V R, half wave rectifier. इसको Half Wave Rectifier क्यों कहते हैं, क्योंकि आधी वेव क्या कर दी इसने, रिमूव कर दी, और आधी वेव का क्या दे दिया, आउटपुट दे दिया। आउटपुट दे दिया तो वो क्या हो गया, केवल इधर ऊपर वाली टर्म आ रही है, तो इसका पीक वोल्टेज क्या हो गया, यही रहेगा। तो ये कांस्टेंट डीसी टाइप का हो गया, तो ये किसमें, पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट हो गया, पल्सेटिंग डीसी में कन्वर्ट हो गया। अब क्या रहेगा, फिल्टर रहेगा, फिल्टर किसमें कन्वर्ट कर देगा उसको, फ्लक्चुएटिंग डीसी में, और फ्लक्चुएटिंग डीसी को कन्वर्ट कर देगा रेगुलेटर क्या, एक डीसी में, पर्टिकुलर डीसी में, जो हमारे डिवाइस में यूज हो जाएगा। तो Half Wave Rectifier आप समझ गए, इसका वर्किंग कैसे किया इस सर्किट से, कैसे इसका रिस्पॉन्स बनाइए, ये आप लोग समझ गए। एक बार और समझा देते, नहीं आया समझ में, एक बार डायग्राम बना के दोबारा से आपको समझा देते हैं, क्योंकि ये पहला वाला आपका क्लियर हो गया। तो अदर जो है फुल वेव है, फुल वेव है, फुल वेव के अंदर दो है मेरा सेंटर टेप है ब्रिज, वो दोनों आपको इजीली क्लियर हो जाएंगे अगर आप पहला वाला समझ गए तो। क्या था डायग्राम हमारा, हमारा एक था ट्रांसफार्मर था, यहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा दिया, ये ट्रांसफार्मर का इनपुट कॉइल हो गया, ये आउटपुट कॉइल हो गया, यहाँ पर यहाँ आउटपुट मिल रहा था समथिंग we आई। यहाँ पर क्या लगाया था हमने, एक एसी सिग्नल लगाया था, एसी सिग्नल लगा दिया। कौन सा था, प्योर एसी सिग्नल। और इसका रेशो क्या था, N one ratio N two था, टर्न्स रेशो। उसके बाद क्या था, एक diode लगा था यहाँ पर, एक diode. उसके बाद एक लोड था रजिस्टर आर, उसके अक्रॉस जो वोल्टेज था वो हमारा क्या था, वी नॉट था। यही हमें निकालना था। और इसमें कुछ करंट आई फ्लो रही होगी। आई फ्लो कब होगा, आई कब फ्लो होगा, जब क्या होगा, diode फॉरवर्ड वाइज होगा। और जब diode रिवर्स वाइज होगा, रिवर्स वाइज होगा तो क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा। ओपन सर्किट हो जाएगा तो I equal to कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब क्या हो रहा था, इनपुट का वोल्टेज कैसा था, इस टाइप का था। तो ये जीरो से pi, two pi, three pi and ये फोर पाई। तो जीरो से पाई में क्या हो रहा है, जो वी इधर अप्लाई किया है वी एस, वी एस की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है। वी एस की वैल्यू पॉजिटिव है तो वी आई की वैल्यू भी क्या होगी, पॉजिटिव होगी, क्योंकि इसका काम क्या है, केवल स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का मतलब है कि इनपुट में समथिंग कुछ वैल्यू आ रहा है वी आई, वी, वी एस, तो उसको क्या करेगा, वोल्टेज की जो वैल्यू है, यानी कि जो पीक वैल्यू है, पीक वोल्टेज है, उसको कम कर देगा। पीक वोल्टेज को कम कर देगा तो रहेगा तो ये सेम उसमें पोलरिटी में कि इधर जीरो से पाई में पॉजिटिव, पाई से टू पाई में नेगेटिव एंड टू पाई से थ्री पाई में पॉजिटिव, बट इसका जो वोल्टेज है, पीक वोल्टेज है, वो क्या हो जाएगा, वो मिनिमाइज हो जाएगा। मिनिमाइज क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। स्टेप डाउन में क्या हो जाएगा, आउटपुट का जो मैग्नीट्यूड है वो कम हो जाएगा। तो मैग्नीट्यूड कम हो जाएगा लेकिन पोलरिटी तो सेम रहेगी यही। तो उस केस में क्या होगा, जैसे ही जीरो से पाई आया तो क्या हो जाएगा, diode मेरा फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा। क्यों फॉरवर्ड वाइज हो जाएगा, क्योंकि ये वाले वैल्यू क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। तो ये एक पी है एंड यहाँ पर एन है, इसके diode का टर्मिनल। तो वीपी की वैल्यू यानी voltage across P terminal greater than हो जाएगा वोल्टेज अक्रॉस एन टर्मिनल। तो क्या हो जाएगा, diode, diode हो गया forward bias. Diode forward bias हो गया तो सर्किट क्या बन जाएगा, ये diode हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया। फॉरवर्ड बाइस में क्या हो जाता है, शॉर्ट सर्किट। यहाँ वी आई हो गया प्लस माइनस वी आई, यहाँ पर आर हो गया और जिसके अक्रॉस वी नॉट हमको निकालना है। तो इसमें कुछ करंट आई फ्लो होगा, तो आई फ्लो होगा तो के वी एल से जो वी नॉट की वैल्यू आएगी वो वी आई के बराबर आ जाएगी। इतना आप समझ गए। अब क्या होगा, जैसे ही पाई से टू पाई के बीच में बात करेंगे, पाई से टू पाई के बीच में बात करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। यानी कि ये वाली वैल्यू क्या हो गई, निगेटिव हो गई। ये वाली वैल्यू निगेटिव हो गई तो इधर जो diode है पी एन, तो वी पी की वैल्यू लेस देन हो गई वी एन से, तो diode क्या हो जाएगा, diode हो जाएगा reverse bias. Diode reverse bias हो गया तो क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा। ओपन सर्किट हो जाएगा तो करंट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। करंट जीरो हो गई तो वी नॉट की वैल्यू जो है वो भी जीरो हो जाएगी। इसलिए इसका जो आउटपुट का रिस्पॉन्स आ रहा था वो पॉजिटिव साइकिल के लिए पॉजिटिव साइकिल रिपीट हो रहा था। जैसे ही नेगेटिव साइकिल आ रही थी तो जीरो, फिर से पॉजिटिव साइकिल आ रही थी तो सेम, जैसे ही नेगेटिव साइकिल आई तो जीरो। ये किसका, वी नॉट का रिस्पॉन्स आया था।
यही है बस केवल Half Wave Rectifier. अब क्या है, इसकी आर एम एस वैल्यू वो सब वैल्यू निकाल लेते हैं कि करंट का वैल्यू क्या होगा, कैसे क्या वर्क करेगा, आर एम एस वैल्यू क्या होगी, कौन से पीरियड के लिए कितना करंट की वैल्यू आएगी, वो निकाल लेते हैं। वो फॉर्मूले हैं, कुछ नहीं है, वो मैथमेटिकल है, जस्ट एक मैथमेटिकल इंटीग्रेशन वगैरह वो सब करना। और उसके बाद आपको केवल समझाना था कि सर्किट से किस टाइप से सर्किट काम कर रहा है और किस टाइप से वो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर रहा है। अब क्या कर लेते हैं, analysis of half wave rectifier, H W R मतलब half wave rectifier. Half wave rectifier का एनालिसिस कर लेते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आउटपुट करंट यानी इंस्टेंटेनियस आउटपुट करंट। तो आउटपुट करंट क्या हो रहा है, जब diode क्या है, diode क्या है, फॉरवर्ड बायस है, diode फॉरवर्ड बायस है तो diode का कुछ रेजिस्टेंस रहेगा प्रैक्टिकल। तो diode का कुछ रेजिस्टेंस समझ लेते हैं कि आर एफ है, आर एफ उसका रेजिस्टेंस है, तो क्या है वो कुछ ओम रहेगा, फ्यू ओम्स रहेगा। तो उस केस में सर्किट क्या बन जाएगा कि diode का कुछ रेजिस्टेंस है तो diode इधर आ गया रेजिस्टेंस, इधर क्या हो रहा है प्लस माइनस, ये plus minus V I and इधर आर है और इसमें कुछ I current flow हो रहा है, इसके अक्रॉस क्या है वोल्टेज वी नॉट। तो आउटपुट करंट निकालना है तो इसमें करंट कुछ आई फ्लो हो रहा है तो केवीएल लगा देंगे, ये आर एफ हो गया तो क्या हो जाएगा V F equal to V I equal to V F नहीं V I equal to R F I plus R into I, ये हो जाएगा। तो करंट की वैल्यू क्या हो गई, I equal to V I divided by R F plus R. R क्या है, ये load resistance and R F क्या है, diode का इंटरनल रेजिस्टेंस, जो कि माइनर रेजिस्टेंस होगा, फ्यू ओम्स में होगा, और इधर लोड क्या रहेगा वो किलो ओम्स में रहेगा, तो आप उसको निगलेक्ट भी कर सकते हैं कि आर एफ की वैल्यू जीरो भी हो सकती है। जब R F equal to zero है तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, वी आई बाय आर। ये आप लोग समझ गए, जो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। इसी से तो आ रहा था कि V I equal to V naught हो जाएगा जब आर एफ की वैल्यू क्या थी जीरो, तभी निकला था ये V I equal to V naught. तो अभी क्या निकाल लिया हमने, instantaneous output current. Output current आ गया, कितना आ गया, V I by R F plus R. R F क्या है, diode का रेजिस्टेंस, एंड आर क्या है, लोड का रेजिस्टेंस। तो करंट, करंट का इक्वेशन ये आ गया, मतलब करंट कैसा आएगा, I M sine omega T के फॉर्म में आएगा, I M sine omega T के फॉर्म में आएगा। तो I am रहेगा कुछ उसका मैग्नीट्यूड एंड क्या रहेगा, साइनसॉइडल वेव रहेगी, क्योंकि वी आई क्या है साइन के फॉर्म में है, तो ये भी साइन के फॉर्म में आएगा। और जब जीरो से, जब पाई से टू पाई के बीच में देखेंगे इसकी वैल्यू, इसका आउटपुट, तो उस केस में क्या हो जाएगा, diode, diode हो जाएगा reverse bias, diode reverse bias हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो जो आई का फंक्शन क्या बनेगा, I equal to I M sine omega T. कब रहेगा ये, जब जीरो से एक साइकिल के लिए बात कर रहे हैं अभी, जीरो से टू पाई है, और जीरो कब रहेगा, जब जीरो पाई से अल्फा की वैल्यू टू पाई है, ठीक है। अल्फा क्या है, ये एंगल है जो, जो इस वाली लाइन पे चल रहा है, टाइम वाली लाइन पे। तो क्या हो गया, जीरो पाई टू पाई, इसमें जो कह रहा था उसके जहाँ से साइकिल चेंज हो रही है। तो पहली साइकिल के लिए अगर बात करेंगे, पहली साइकिल कहाँ कंप्लीट हो रही थी, जीरो से पाई, पाई से टू पाई, तो साइकिल कहाँ कंप्लीट होगी, यहाँ से स्टार्ट, यहाँ से खत्म, क्योंकि यहाँ से नई साइकिल स्टार्ट। तो पहली साइकिल में क्या हो रहा है, जो फर्स्ट हाफ है साइकिल का उसमें करंट की वैल्यू आ रही है I M sine omega T, और जो सेकंड हाफ है उसमें क्या आ रही है, जीरो आ रही है। तो ये करंट आ गया हमारा आउटपुट करंट। अब क्या देख लेते हैं, डीसी आउटपुट करंट। ये क्या था, इंस्टेंटेनियस था, अभी डीसी आउटपुट करंट। अब डीसी करंट क्या होगा, एवरेज वैल्यू ऑफ आई, जो हमारा I current आ रहा है आउटपुट का, तो एवरेज वैल्यू किसका, एक साइकिल के लिए निकाल लेंगे, एक साइकिल के लिए निकलती है, तो क्या होता है वन अपॉइंट टू पाई। ये सब हम ऑलरेडी नेटवर्क में पढ़ चुके हैं कि एवरेज वैल्यू कैसे निकालनी है, आरएमएस वैल्यू कैसे निकालनी है। तो क्या होगा, जीरो से two pi I D T, ये हो जाएगी average value I D C. अब इसमें क्या है कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, हम आई क्या देखा, I equal to I M sine omega T something कुछ रहेगा, तो I D C की जो वैल्यू हो जाएगी, I am तो बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है, divided by two pi, zero से लेके टू पाई और कितना sine omega T D T, ये हो जाएगा। अब क्या रहेगा, तो I D C जो रहेगा, डी सी का वैल्यू क्या रहेगा, इसमें जब आप इंटीग्रेट करेंगे इसको, इंटीग्रेट करने के बाद जो आउटपुट आएगा, इंटीग्रेट करने के बाद जो आपकी वैल्यू आएगी I D C equal to I M by pi, ये वैल्यू आएगी। तो इसको क्या बोलेंगे, डीसी लोड करंट और एवरेज लोड करंट, ये दोनों वैल्यू दोनों नाम से जानते हैं इसको। तो क्या डीसी आउटपुट करंट आ गया, आउटपुट मतलब लोड, तो डीसी लोड करंट और एवरेज लोड करंट ये निकल गया। क्या है, I D C equal to क्या है, एवरेज वैल्यू है, average value of I. Average value कैसे निकालते हैं, one upon two pi time period integration of zero to two pi I D T. I D T की वैल्यू क्या है, I am sine omega T, इधर पुट कर देंगे तो इससे क्या आ जाएगा, I D C की value I M by pi. ये जरूर याद रखना, अभी हम जो भी कैलकुलेट कर रहे हैं वो सब ये Half Wave Rectifier के लिए ही वैलिड है। फुल वेव पढ़ेंगे तब उसके लिए अलग से कैलकुलेट करेंगे, उनकी वैल्यू अलग आएंगी, जरूरी नहीं है कि हाफ वेव के बराबर ही आए, है ना। तो ये जरूर याद रखना कि ये केवल जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं वो हाफ वेव के लिए। आप लोगों के लिए कॉन्सेप्ट समझना है आपको कि कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, क्योंकि सेम कॉन्सेप्ट ही हमारा फुल वेव में रिपीट होगा और सेम हमारा किसमें, हाफ वेव में चल रहा है जो। तो अगर आप फॉर्मूले याद करेंगे तो फॉर्मूले में कंफ्यूजन हो जाएगा, आप कॉन्सेप्ट के साथ फॉर्मूले याद करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अभी क्या पहला हमने क्या देख लिया, इंस्टेंटेनियस आउटपुट करंट, सेकंड देख लिया डीसी आउटपुट करंट। अब थर्ड क्या है, आरएमएस आउटपुट करंट। तो आरएमएस वैल्यू कैसे निकालते हैं, I RMS equal to root of one upon two pi, क्या जो फंक्शन है उसका स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा आई स्क्वायर डी टी, और ये कितना जीरो से टू पाई, ये आप लोग समझ गए। तो I R M S की वैल्यू क्या होगी, root of one upon two pi. I की वैल्यू क्या है, I am sine omega T, ये हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। तो क्या हो जाएगा ये जीरो से टू पाई आई स्क्वायर, यानी इसका स्क्वायर हो जाएगा I M sine T omega equal to, अभी वन लेके चल रहे हैं हम सारे केस हमने जो भी पढ़े हैं ओमेगा की वैल्यू वन लेके चल रहे हैं, क्योंकि हम लोग नहीं तो जो आंसर आएगा हमारा वो किसके ओमेगा के टर्म्स में आ जाएगा, तो इसलिए हम लोग क्या लेके चल रहे हैं उसकी वैल्यू वन लेके चल रहा है। तो इसका स्क्वायर इंटू डी टी, तो क्या हो जाएगा I R M S equal to root of I M square बाहर आ जाएगा क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, divided by two pi zero to two pi sine square T D T, ये बन जाएगा। अब इसका क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। अब इंटीग्रेशन करके फाइनल वैल्यू जब निकालेंगे तो I R M S की वैल्यू आएगी I am by two, और ये हम लोग ऑलरेडी नेटवर्क में निकाल चुके हैं इसे। आपको बोला भी था कि half wave rectifier, full wave rectifier, trapezoidal wave, जो हमारे स्टैंडर्ड फंक्शन है उसका R M S and average value याद रख लो, क्योंकि ये आपको हर किसी सब्जेक्ट में यूज होना ही है, कभी ना कभी आपको काम में आएगा ही आएगा, तो उसको आप याद ही रख लेना कि Half Wave Rectifier है, फुल वेव रेक्टिफायर है, तो क्या आएगा R M S value and average value, वो आप लोग याद ही रख लो। तो ये आ गया क्या, I am by two आ गया आर एम एस वैल्यू। अब फोर्थ क्या देख लेते हैं, R M S A C output current. अभी क्या देखा, ये डी सी के लिए देखा, अभी R M S A C output current. अब R M S value of A C output current कैसे निकालेंगे, अब कैसे निकलेगा, लोग बोलेंगे आउटपुट तो रेक्टिफायर का क्या रहता है, डीसी रहता है, लेकिन आप रेक्टिफायर का आउटपुट देखेंगे तो किस टाइप का आ रहा था ये, देन इधर जीरो, फिर ये, तो इसमें एक डीसी टर्म है प्लस एसी टर्म भी है। तो जो आउटपुट का रेक्टिफायर होता है वो क्या होता है, एसी प्लस डीसी होता है। उसके बाद हम क्या करते हैं, फिल्टर का यूज करते हैं, देन रेगुलेटर का यूज करते हैं। तो जो फिल्टर एंड रेगुलेटर क्या है वो एसी टर्म को रिमूव कर देते हैं, केवल डीसी टर्म अकेला बचता है हमारा। तो रेक्टिफायर का आउटपुट क्या रहता है, एसी प्लस डीसी रहेगा, तो क्या हो जाएगा I equal to DC plus AC. अब हमें क्या निकालना है, एसी कंपोनेंट निकालना है, तो आई हमारा दिया ही हुआ है, डीसी हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, और I dash क्या हो गया हमारा, एसी हो गया, तो I dash की वैल्यू निकल जाएगी। तो I dash equal to क्या आ जाएगा, आई माइनस डी सी, ठीक है। और आर एम एस वैल्यू जब इसका निकालना पड़ेगा तो क्या हो जाएगा, I dash R M S equal to, क्या आर एम एस वैल्यू कैसे निकालते हैं अभी आपको बताया, one upon two pi zero to two pi I dash का स्क्वायर इंटू डी टी, ये आर एम एस वैल्यू निकल जाएगी इसकी। पहले डी सी आ गया, आई, I dash की वैल्यू आ गई, उसके बाद क्या निकालना है, आर एम एस वैल्यू निकालनी है। तो आर एम एस वैल्यू निकालने के लिए क्या, वन अपॉन टू पाई उसका time period, integration of one, one cycle और उसका क्या जो फंक्शन है उसका स्क्वायर इंटीग्रेशन और इंटू डी टी, तो उसका इंटीग्रेशन करके I, I dash R M S का वैल्यू आ जाएगा।
अब आप इसमें क्या करेंगे इंटीग्रेशन करने के लिए, आई डैश इक्वल टू कितना पुट कर देंगे, आई माइनस डी सी, ये वाली वैल्यू इसमें पुट कर देंगे। ये वाली वैल्यू जब इसमें पुट कर देंगे तो I dash R M S की जो वैल्यू आएगी वो आएगी root of I R M S का square minus I D C का स्क्वायर, ये आ जाएगा आर एम एस की value. I dash of R M S, output R M S है ना, output current, output R M S A C output current का जो वैल्यू आएगा I dash, वो क्या आएगा, आई जो आ रहा आ रहा है हमारा current, total current, I R M S का स्क्वायर माइनस I D C का स्क्वायर, तो ये क्या आ जाएगा, ये वाली वैल्यू आ जाएगी R M S A C output current की वैल्यू आ जाएगी। तो अभी हमने जो रेक्टिफायर है उसकी कौन कौन सी टर्मिनोलॉजी पढ़ ली। पहला क्या पढ़ा था, इंस्टेंटेनियस क्या आउटपुट करंट, सेकंड पढ़ा था हमने DC output current, and third कौन सा पढ़ा है, RMS output current, and fourth कौन सा पढ़ा है, आरएमएस एसी आउटपुट करंट। अभी ये चार टर्मिनोलॉजी पढ़ ली हमने। आगे की जो टर्मिनोलॉजी है कौन कौन सी है, रिपल फैक्टर क्या होता है, एफिशिएंसी क्या होती है, इनपुट पावर क्या होता है, डीसी diode वोल्टेज क्या होगा, नो लोड आउटपुट वोल्टेज क्या होगा, फुल लोड, और भी जो टर्मिनोलॉजी है वो सब हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। अदरवाइज ये लेक्चर काफ़ी बड़ा हो जाएगा क्योंकि स्टार्टिंग है। ये वाले फैक्टर हम जो जो सारे पढ़ रहे हैं फैक्टर वो फुल वेव के लिए भी पढ़ेंगे। तो अगर आपको एक बार इधर समझ में आ गया तो आगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी समझाने में, समझने में, तो क्या हो जाएगा आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। इसलिए इसमें थोड़ा टाइम लग गया आज। और अगले लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे, जो इसकी अगली आगे की टर्मिनोलॉजी है, जो फैक्टर वगैरह निकालना है, एफिशिएंसी निकालना है, वो अगले लेक्चर में देखेंगे।